खबर यूपी के जन्पत आयोध्या से है पुर्वी की भांती विगत तीन दिनों से हो रही बारिस से जगाज जगाज जल पराव हो गया है सडकों के तूट जाने से 24 घंटे दुर घटना होने से जान का खत्रा बना रहता है यह समस्या आयोध्या के नगर निगम के अंदगरत रह रहे स्थाने निवासियों की इसी करम में अपनी समस्या को बताते हुए यहां की रहने वाली गीता का कहना है कि हम चाहते हैं कि यह जल भराव की सीती जरासी बारिश होने पर 2400 घंटे बनी रहती है और इस समस्या का निदान जल से जल किया जाए हम अपनी समस्या को लेकर पारसद से कई बार मिले लेकिन हमारी कोई सुनता नहीं है ब्रामन नगर बुद्टोला की रहने वाली निवासी महिला मीना गुमारी का कहना है कि आयोध्या नगर निगम के पारसद तो बहुत ही नेक दिल इंसान है लेकिन जो समस्या है इसको सुनने वाला पारसद तो है लेकिन जब ये बात अपने उच अधिकारियों तक पहुचाते हैं तो वहाँ पर नहीं सुनी जाती है कहने का मतलब है कि आप विजेपी के कार्याले में पार्षत की नहीं सुनी जा रही है और बारिस होने से नाले का पानी घर घर में भर रहा है जिससे 24 गंटे गंदगी का अंबार लगा रहता है क्रोना काल की इस स्थीती में अगर ऐसा हो रहा है तो इस समस्या से हम लोगों को निजात ना मिले तो हम लोग तो बेमौत मर जाएंगी वा बेगम वाड के रहने वाले पार्षत प्रतिनिधी मुरारी सिंग्यादव का कहना है कि उनकी मांग है कि ये नगर निगम के करमचार्य जो जगह जगह नालों में गंदगी का अंबार लगा हुआ है इसकी साफ सफाई करवाए और पार्षत प्रतिनिधी ने अभी बताया कि नालों की सफाई करने के लिए हमने इसकी सिकायत अपनी मांग उच अधिकारी पत्र देकर करी है लेकिन अभी तक कोई पहल नहीं की गई है जिसको लेकर मजबूरी बस यहां के रहने वाले लोग जब पानी भर जाता है तो उसे भरे हुए पानी वा कीचड में आते जाते जैसे सीती बहुत गाईनी बनी रहती है और जब यहां के लोग करे तो क्या करे पार्सत प्रतिन इदिका भी यहां पर आरोप फिक नगर निगम पर भी वे लोग करोडों रुपे खच कर डालते हैं एक तलाब की सफाई करवाने में लेकिन हम लोगों का नाला नहीं साथ किया जा रहा है यह बहुत ही चिंता का वि क्या कहना चाहते हैं यहां पानी बहुत दिक्कत है अब आ करते हैं लगी बन रासर अब लोगों की पारसदी हो गए हम लोग इसके लिए प्रयासरत हैं कई बार लिख के दिया भी गया गया पानी निकल जाए लेकिसके बाद पूरे साल बहुत इसमें पानी बरा रहता है कि वह एकात मेंने चाहे शुका हो पूरे साल भर लोग पानी मेंसे आते जाते रहते हैं कई बार सिकायत की कि लेकिन ना कोई छोटा काम ना कोई बड़ा काम यह डूडा से नपी हुई फालग तीन मेले पहले नपी थी इसका कार भी नहीं चालूआ जब कि ब्रामा ठोलक सड़क हमने तीन महले पहले नपवा दी थी कि बन जाये कम से कमुची हो जाए इस पार जल भराव नहीं होगा लेकिन उसके बाद भी कोई कार्य नहीं हुआ नगर निगम बात ही चुड़ी है नग अगर निगम पास लेबर नहीं हम लोग किससे साफ करां किससे वहां से इटा हट वाए यह दूर्दास पाधिकर से ठेका हुआ नाला सफाई का लाल बाक से वहीं लोग लाते हैं इतनी तेज चलाते हमारे है पानी महां से आज 6-7 साल से भरा हुआ है बारिस अभी नहीं है उसके बाद देखना क्या हाल होगा हम लोग तो निकन नहीं पाएंगे घर में पूरा पानी चला जाता है घर उंचा है तब भी हाल है यह नाला का पानी पूरा यहां से वहां तक भरता है पूरा वहां तक पारसदी हमारे बहुत अच्छे हैं वो अपना परियास कर रहे हैं मांग यही करने, सरकार इसको देखे, हम लोग का गरीबता देखे, यह बनाए, यह सड़क बनना चाहिए, मीना कुमारी. मांग यह सड़क सीवरेज, स्ट्रीट लाइप, पार्ग, कम्यूनिटी सेंटर, तुरंथ रिजिस्ट्री और प्रसेशन भी, कॉल 9466034000.